तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले सवाल को देखो कि इसमें क्या कहते हैं कि calculate the radius of the circular orbit, stationary orbit of a stationary earth satellite. ठीक है, एक अर्थ का सैटेलाइट है, लेकिन अगर मैं अर्थ से देखता हूँ, अर्थ के फ्रेम्स यहाँ से अर्थ से इक्वेटर से देखता हूँ, एक्चुअली ये इक्वेटर से देखा जाता है, तो इक्वेटर से देखूंगा तो ये मुझे रेस्ट में नज़र आ रहा है। मतलब ये ऐसा रेस्ट में तभी आ रहा है जब अर्थ अपनी एक्सिस पे जितनी ओमेगा से घूम रही है उतना ही ओमेगा इसका भी है। मतलब इसका जो टाइम पीरियड है अर्थ की अपनी एक्सिस पर घूमने का, इसका भी टाइम पीरियड उतना ही है। मतलब ए से दोबारा ए पर आएगा 24 आवर बाद। ठीक है, ये दैट्स वाई ये स्टेशनरी है और मोशन लेस है। ठीक है ना, ये बात आपको समझ में आ गया होगा। What are velocity and acceleration of the inertial frame fixed to the moment of the earth? मतलब अर्थ से अगर मैं देखता हूँ तो इसकी रेडियस कितनी होगी, रेडियस पता है इस सैटेलाइट की रेडियस, मतलब अर्थ के सेंटर से, अर्थ के सेंटर से और इस सैटेलाइट की डिस्टेंस आर की वैल्यू हमें निकालना है, पहली बात। ठीक है ना, क्यों? क्योंकि what are velocity and acceleration, तो सबसे पहले वेलोसिटी और एक्सेलरेशन निकालना है, तो, तो आर भी तो अननोन है, तो आर निकलेगा तभी तो वेलोसिटी निकलेगा भाई। तो वेलो आर निकालेंगे, फिर वी निकालेंगे, फिर एक्सेलरेशन निकालेंगे। ठीक है, एक्सेलरेशन कैसा एक्सेलरेशन है, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, मैं अर्थ से देख रहा हूँ, तो बात समझ में आ गया। तो सबसे पहले एक एक कैलकुलेशन करते हैं। सबसे पहले आर का कैलकुलेशन करते हैं। तो अगर आर का कैलकुलेशन देखोगे तो रेडियस आर है, तो केपलर्स थर्ड लॉ आप पढ़े होगे, केपलर्स थर्ड लॉ। तो अगर मैं केपलर्स थर्ड लॉ यहाँ लगाता हूँ तो केपलर्स थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग जो टाइम पीरियड टी का square is proportional to four pi square is equal to G M, four pi is equal to G M is equal to R की पावर क्यूब। तो ये जो केपलर्स थर्ड लॉ है, इस केपलर थर्ड लॉ से हम बड़े आराम से ऑर्बिट की कैलकुलेशन कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि टाइम पीरियड टी की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी टू पाई, तो यहाँ से या तो नहीं तो फोर पाई ही लिख दो, यहाँ ब्रैकेट में, अ, अंदर में ले लो यहाँ, तो ये आ जाएगा फोर पाई का स्क्वायर जी एम और ये रेडियस आर का क्यू, ये सब कुछ अंडर रूट। ठीक है, तो यहाँ से तब यहाँ से बेसिकली हमें आर की वैल्यू जो पता चल जाएगी, तो आर की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी टी का स्क्वायर और मल्टीप्लाइड बाई यहाँ से जी एम और डिवाइडेड बाई फोर पाई का स्क्वायर और इन सब पे पावर वन बाई थ्री। अब ये सारी, ये सारा कांस्टेंट रखोगे तो मुझे एक्सलेशन मतलब आर की वैल्यू पता चल जाएगा। तो ये सारे जो कांस्टेंट है आर की वैल्यू निकालने के लिए मुझे कांस्टेंट की वैल्यू रखनी पड़ेगी। तो टाइम पीरियड 24 आवर, तो 24 आवर नहीं, मतलब मैं थर्ट सिक्स छत्तीस सौ सेकेंड और जी की वैल्यू six point six seven into ten की power minus eleven, where is mass of the earth, mass of five point nine into ten की पावर 24 के जी डिवाइडेड बाई, अगर मैं डिवाइड कर देता हूँ तो किससे डिवाइड कर दूँ तो 4 और पाई 3.14 का स्क्वायर और this is all equal to रू वन बाई थ्री पावर। तो finally after solving we will get 4.2 into ten की power four kilometre. This is the four point two kilometre basically the radius of the orbit. Orbit जो है उस ऑर्बिट की रेडियस होगी जिसमें सर्कुलर मोशन कर रहा अपना सेटेलाइट। तो ये वाली चीज़ अगर मुझे कैलकुलेट करनी तो फर्स्ट पार्ट अगर मैं देखूंगा तो लीनियर वेलोसिटी हमें निकालनी थी, तो v is equal to r omega होता है। आर आप पहले से ही कैलकुलेट किए हो, तो omega is equal to two pi t time period. तो this is the linear speed. तो आर की वैल्यू 4.2 और इंटू टेन की पावर 4 और यहाँ से 2 और पाई की वैल्यू 3.14 रखोगे और डिवाइड कर दोगे टाइम पीरियड से, तो टाइम पीरियड कितना आ जाएगा, तो टाइम पीरियड 24 है तो 24 3600 सेकेंड आ जाएगा। तो फाइनली लीनियर स्पीड आ जाता है, ये जो फाइनली सॉल्व करोगे तो लीनियर स्पीड आ जाता है 3.1 किलोमीटर पर सेकेंड। तो आई होप कि ये बहुत अच्छे से आपको क्लियर हो गया होगा कि इस लीनियर स्पीड की वैल्यू कितनी आ जाएगी। चलो दूसरी बात है, लीनियर स्पीड अगर इतना आ जाएगा तो एक्सलेशन कितना आ जाएगा। तो अगर एक्सलेशन की बात करोगे तो एक्सलेशन सेंट्रीपिटल एक्सलेशन है और उसकी वैल्यू आ जाएगी वी स्क्वायर ओवर आर। तो वी स्क्वायर की वैल्यू मतलब 3.1 का स्क्वायर और रेडियस जो है अभी आप निकाले हो, रेडियस कितना है 4.2, 4.2 इंटू टेन की पावर 4 आ, ये। तो फाइनली जब इसको सॉल्व करोगे तो जो लीनियर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन जो सेंटर की तरफ आएगा वो बहुत ही कम आता है और वो 0.22 इतना मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ जाता है। तो ये काफ़ी कम एक्सेलरेशन है बट है, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो this is the conclusion of this problem कि आई होप कि आपको ये बात क्लियर हो गया होगा बेहतर तरीके से। Thank you, bye bye, take care, अपना बहुत ख्याल रखो।